हर हर महादेव, भगवान भोलेनाथ की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो भगवान शिव को प्रसन्न करने के सबसे आसान उपाय, देवों के देव महादेव ही एकमात्र ऐसे भगवान है जिसकी भक्ति हर कोई करता है, चाहे वह मनुष्य हो या राक्षस हो, भूत प्रेत हो अथवा देवता हो, यहाँ तक कि पशु पक्षी, जलचर, नभचर, पाताल लोकवासी और वैकुंठवासी, शिव की भक्ति हर जगह हुई है। और जब तक यह पृथ्वी रहेगी तब तक शिव की महिमा सुनाई पड़ती रहेगी। शिव पुराण के कथा के अनुसार शिव ही ऐसे भगवान हैं जो शीघ्र प्रसन्न होकर अपने भक्तों को मनचाहा वर दे देते हैं। भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों का कल्याण करना, करना जानते हैं, चाहते हैं। वे नहीं देखते कि उनकी भक्ति करने वाला इंसान है, राक्षस है या भूत प्रेत है या फिर किस योनि का जीव है। शिव को प्रसन्न करना सबसे आसान है। शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग की महिमा में बताया गया है कि शिवलिंग पर मात्र जल चढ़ाकर या बेलपत्र अर्पित करके भी शिव को प्रसन्न किया जा सकता है। इसके लिए किसी विशेष पूजन विधि की आवश्यकता नहीं है। भगवान शिव को अगर आप चावल के मात्र चार दाने भी अगर भाव से अर्पित कर देते हैं तो वे प्रसन्न होकर वरदान देते हैं। भोलेनाथ को एक लोटा शीतल जल भी प्रसन्न कर देती है। एक बिल पत्र चढ़ाकर भी भगवान शिव से मनचाहा वरदान पाया जा सकता है। वह अगर भाव के साथ भक्त चढ़ावे तो एक धतुरा, एक आकरा, एक बेर भी उन्हें प्रसन्न कर सकता है। दूध, दही, शक्कर, घी, शहद और गन्ने का रस भी श्रद्धा अनुसार अर्पित करने से भगवान शिव मनचाहा वरदान अपने भक्तों को देते हैं। ध्यान रखें कि जल चढ़ाते समय पंचाक्षर मंत्र का जाप जरूर करें, ओम नमः शिवाय। और पार्वती मंत्र है ओम शिवाय नमः। तो बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभो।